पारत्विच करोना वारस ते बरीशा दिगिंती लगातार वातरी है पॉसिटिफ बाबल्या दिगिंती वाद केती हत्तर हो कई है पारसरकार ने फिदेश तो और वाले याप्लिया ते पाबंदी लाई है 15 अप्रेल तक सेलानिया दे टूरिस्ट वीजेर रात कीते गईने अठाई मार्च तक उडाना राध कितियां चीन, इटली, इरान, दखनी, कोरिया, फ्रांस, पेन, जर्मनी तो पारत आई यात्रिया ते सक्त नजर रखी जारी है 15 फर्वरी तो बाद पहुंचे यात्रिया लू कटो काट 14 दिन अठाक एक बूचे तो दूर रख्या जावेगा तो अंदास्तिय की लगातार हुन पारसरकार्टे वल्लोवी एहम कदम चुके जारे ने हाला कि तो अंदास्तिय की पॉजिटिव मामलियर गिंती वद के 73 हो कई है एक अच्छा कदम है क्योंकि पूरे इंडिया में नहीं बल्कि पूरे विश्वा में ये करोना वाइरस फैल रहा है इसलिए भारस सरकार ने आज ये अच्छा निर्ने लिया है कि 15 एपरिल तक बाहर के जो टूरिस्टा आ रहे है उन पर बंदी लगाई जा रही है यह सब करोना का है हमारा क्याम है कि सरकार ने जो किया डिसीजन अच्छा है कि बाहर लोगों को यहां आने में बंदी करना चाहिए कि बाहर के लोगों के वास्ते अपनी इंडिया के लोगों की जान क्यों जोकिमें डाले और इसे भी थोड़ा आगे कदम उठाना चाहिए एक मैने तक जब तक करोना का ये पुरा वाइरल कम नहीं होता तब तब उन लोगों का बंदिला काना चाहिए यदि बाहर से आने वाले लोगों का मेडिकल चेक अप होकर के अंदर लाया जाये तो हमारे यहां करोना वाइरस को फेलने से रोका जा सकता है दूसरी बात है यदि नहीं आया जाये तो हमारे जो टूरिस्ट से जो इंकम होती है उस पर भी बहुत हट तक परभावित होगी तो मेरा मानना है कि सरकार को इस फैसले को लेकर के जहां एक और अच्छी बात है वहां दूसरी और हमारे उपर हमारे एकोनोमिक पर भी परभावित होगी सरकार को करोना वाइरस के लिए जन जागुता अवियांच चलाना पड़ेगा जैसे कि परतिक लोगों को मास्क पानना चाहिए उसके बाद खासते या चिकते वक्त हमें रुमाल रखना चाहिए दूसरी बात हमें हाथ में नहीं मिलाना चाहिए जैसे की हाथ जोर करके सलाम करते है उस परकार से करना चाहिए इस परकार से हम करोना वाइरस को बहुत हद तक काबू पा सकते हैं करोना दा कहर कोश आहोजा चाल रहा है कि पूरी दुनिया दे वेच लोग डारते साः जिसने उसे दे चाल दे हैं ही पारा सरकार वालो डवाइजरी जारी की ती गई है कि 15 अपरायल 2000 वी तक सारे लोग जो कि इंदुस्तान आ रहे हैं उना दे वीजाज सस्पेंड कर देते कहने वैंस पड़े आई जी आई जी आई जिनू कि इंद्रा गंद इंटरनेशनल इरप जो लोग विदेशा तो आ रहे हैं सरकार ने उना दे वीजाज सस्पेंड कर देते कहने हाला कि इस प्रतिबंद तो डिप्लोमेट्स ने उना नूं सहीं तो राश्ट संग दे दिकारिया नूं ते इंटरनेशनल प्रजेक्श्ट से जो लोग काम कर रहे हैं उना छूट मिल लेगी लेकिन इस तो साफ चीजे की जो लोग इते वीजास ते जिनाने को मन और उना सी जिनाने छुटियां ते उना वास्ते होने एड़ेडी तेरा मार्च दोहियार वी तो लागू होके पंदरा अपरेल दोहियार वी तक रहेगी दूसरे पासे फ्रांस जर्मनी ते स्प दूरी ना होए ते विदेश जी यात्रा ना करन जेकर किसे भी मुल्कों जाके पर्तदे ने तिकाटवट 14 दिना तक उनानों लोका तो वक्रा रख्या जा सकता है चीन, इटली, इरान, कोरिया, फ्रांस, स्पेंज, जर्मनी एह जे देशां जेकर कोई जानदा है यहां वि सरकार ने एक कड़े कदम चकेने, एक सब तो बड़ी चीज़े वे कि इस पूरी बमारी वे जेड़े बचा भी सुरक्षा है, अपने हाथ तो ते जान, सैनेटाइजर दा इस्तमाल कीता जाए, लोका ना हाथ ना मलाया जाए, इस सरकार लगातार अपील कर रही है, इस करके साढ़ी वी साढ़ी जर्शकानों सबनों एपील रहेगी कि तो जिनना बचया जा सके, उनना ही बचया जाए, कैमरा परसंट जिकजीश दिनार हर्पिश सरेंग, पीडी सी न्यूज दिली